इस चाइना में government की permission की बिना आप दूसरा जनम भी नहीं ले सकते हैं क्योंकि पहली बात दूसरा जनम होता है या नहीं ये किसी को नहीं पता और अगर होता भी है तो जनम से पहले government से permission कैसे लेगा दरशल चाइना में दूसरे जनम को काफी ज्यादा माना चाता है यहाँ दूसरे जनम का कॉंसेप्ट काफी फेमस है खास कर ऐसे मौंक्स के लिए और चाइना की population पहले से बहुत ज्यादा है इसलिए government के permission के बिना दूसरा जनम लेने से यहाँ population और बढ़ जाएगी और ऐसा करने पर jail और fine भी हो सकता है इनका logic इन ही को समझ में आएगा आपको वीडियो देखने में मजा आ रहा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करनो मत भूलना